आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी खस्तेदार व्रत की पूड़ी की रेसिपी और साथ में मैं बनाऊंगी दही आलू। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। उससे पहले welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। तो यहाँ पे सबसे पहले तो दही आलू बनाएंगे, जिसके लिए मैं पैन में डाल रही हूँ डेढ़ बड़े चम्मच घी। फ्लेम मैंने ऑन कर ली है। जब घी गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा, साथ में डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डालें। फ्लेम को लो रखें और थोड़ा सा सौते करेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो आलू मीडियम साइज के उबले हुए। तो आलू को मैंने हाथ से ही हल्का सा तोड़ लिया है। तो बस अब आलू को आपको दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में भून लेना है। तो बस लगातार चलाते हुए आलू को भून लेंगे और जब आलू हल्के से भुन जाएंगे ना तो इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच सिंघाड़े का आटा। ज़्यादा नहीं डालना है आपको, एक छोटा चम्मच डालना है। फ्लेम बिल्कुल लो रखना है आपको इस टाइम पे। बस अच्छे से मिक्स करना है। और बस जब सिंघाड़े का आटा आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए ना तो इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप दही। दही को मैंने अच्छे से फेंट करके लिया है और जो दही का पानी होता है ना वो भी मैंने साथ में लिया है। और अब बस लगातार चलाते हुए इसे पकाना है आपको तब तक जब तक कि एक उबाल ना आ जाए। इससे क्या होगा, दही फटेगा नहीं। साथ में डाल देंगे इसमें सेधा नमक यानी व्रत वाला नमक। अच्छे से इसे चलाते हुए आपको पकाना है। फ्लेम अभी मैंने मीडियम हाई कर ली है। और सिंघाड़े का जो आटा डाला है ना उससे क्या होता है, एक तो दही फटता नहीं है और दूसरा ये जो दही आलू बना रहे हैं ना इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो दही डाला था ना इसमें इसमें एक उबाल आ गया है और दही बिल्कुल भी नहीं फटा है। तो बस अब इस टाइम पे इस पे डालेंगे तीन चौथाई कप ही पानी, मतलब जितना दही लिया था उतना ही पानी भी डाल दें। अगर आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी पानी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में इसे पका लेंगे। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए। लास्ट में डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच ही भुना हुआ जीरा पाउडर, साथ में डालेंगे हरा धनिया। अच्छे से बस मिक्स करेंगे और आधे मिनट तक और मैंने इसे पकाया और बस अब गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ। तो यहाँ पे दही आलू बन करके बिल्कुल तैयार है। अब यहाँ पे बनाएंगे व्रत की पूड़ियाँ। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पे तीन उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को इस तरीके से आपको कद्दूकस कर लेना है।
तो आलू को आपको कद्दूकस करके ही लेना है, उससे क्या होगा, जो हम डो लगाएंगे ना उसमें कोई भी लम्स नहीं आएंगे आलू के। तो बस आलू को यहाँ पे मैंने इस तरीके से कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज के आलू को कद्दूकस किया है। अब यहाँ पे इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप सिंघाड़े का आटा, इसी के साथ में आधा कप राजगिरी का आटा डालेंगे। साथ में डालेंगे दो बड़े चम्मच भुनी हुई मूंगफली का पाउडर, बिल्कुल फाइन पाउडर आपको डालना है। तो मैंने मूंगफली को भून करके उसको बिल्कुल बारीक पीस लिया था और इस तरीके से पाउडर बना लिया था। साथ में डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया, साथ में डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, इसी के साथ में स्वाद अनुसार सेंधा नमक यानी व्रत वाला नमक। सारी चीज़ों को अभी बहुत अच्छे से आपको मिक्स करना है। और एक बात का आपको यहाँ और ध्यान देना है कि जब आपको पूड़ियाँ बनानी हो ना तभी आपको डो लगाना है, पहले से इसका डो लगा करके आपको नहीं रखना है। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स किया और अब थोड़ा सा पानी डाल करके इसका आटा गूंथ लेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये जो आटा गूंथ रहे हैं ना ये गीला हो जाएगा और इसकी पूड़ियाँ बनाने में दिक्कत आएगी। तो बस यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ बड़े चम्मच ही पानी यूज़ किया है और बस यहाँ पे ये व्रत वाली पूड़ियों का आटा लग करके बिल्कुल तैयार हो गया है। और इसमें जो मैंने मूंगफली का पाउडर डाला है ना, उससे जो पूड़ियाँ हैं बहुत ही खस्तेदार बनेंगी। तो अब फटाफट से इसकी पूड़ियाँ बनाते हैं। आप चाहें तो बेल के बनाएं या आप इस तरीके से हाथ से भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बेल के बताती हूँ। तो इस तरीके से मैंने एक पेड़ा बना लिया है डो में से लेकर के, और अब इसमें सिंघाड़े का आटा थोड़ा सा डस्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से कोट कर लूँगी सिंघाड़े के आटे को, या कोई भी व्रत वाला राजगिरी का आटा भी चलेगा। और बस इसे इस तरीके से पाम की हेल्प से आपको प्रेस करना है और बस अब इसे हल्के हाथों से रोल कर लें। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रोल करना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रोल करना है, मतलब बेलना है। तो यहाँ पे एक पूड़ी बन करके तैयार हो गई है। लेकिन मैं अक्सर हाथ से ही इसे बनाती हूँ, बहुत ही जल्दी जल्दी से बन जाती है। तो हाथ में हल्का सा ऑयल लगा लें और बस हथेलियों की हेल्प से इसे इस तरीके से आपको पूड़ी का शेप दे देना है। तो यहाँ पे पूड़ी बन करके तैयार है। इसे आप फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने घी को गर्म कर लिया है। तो आप घी या तेल जो भी खाते हो उसमें आप पूड़ी को फ्राई कर लें। और आपको पूड़ियों को medium to medium high flame में फ्राई करना है। तो बहुत ही फूली फूली टेस्टी सी और क्रिस्पी सी पूड़ियाँ बनकर के तैयार होती हैं। और ये जो पूड़ियाँ बनती हैं ना, ये बहुत ही क्रिस्पी रहती हैं ठंडी होने के बाद भी। तो यहाँ पे ये देखिए एक पूड़ी बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है और कितनी फूली फूली बन करके तैयार हुई है ना। तो इसे अच्छे तरीके से आपको फ्राई कर लेना है, बिल्कुल इस तरीके से कलर आने तक। और बस अब इसे निकाल लेंगे और इसी तरीके से आपको बाकी की पूड़ियाँ भी फ्राई कर लेनी है। तो इसे निकाल लेते हैं और एक पूड़ी मैं और आपको फ्राई करके दिखा रही हूँ। तो बस पूड़ियों को आप बनाते जाएं और उन्हें फ्राई करते जाएं।
तो बस यहाँ पे ये एक और पूड़ी, ये देखिए फ्राई हो रही है और इस तरीके से तेल ऊपर डालेंगे तो ये फूलेगी। तो बस यहाँ पे ये दूसरी पूड़ी भी बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी रेसिपी है। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप Amazingkitchenrecipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। Thank you for watching video.